नमस्कार मित्रों, Rushi Chintan Channel में आपका हार्दिक स्वागत है। हमारी साथ गायत्री महामंत्र का उच्चारण कीजिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। आज का चैप्टर है व्यक्तित्व का विकास कैसे करें। प्रांत उठने से लेकर सोने तक की व्यस्त दिनचर्या निर्धारित करें। उससे उपार्जन, विश्राम, नित्य कर्म, अन्य अन्य काम काजों के अतिरिक्त आदर्शवादी परमार्थ प्रयोजनों के लिए एक भाग निश्चित करें। साधारणतया आठ घंटा कमाने, सात घंटा सोने, पाँच घंटा नित्य कर्म एवं लोक व्यवहार के लिए निर्धारित रखने के उपरांत चार घंटे परमार्थ प्रयोजन के लिए निकालना चाहिए। उससे भी कटौती करनी हो तो न्यूनतम दो घंटे तो होने ही चाहिए। उससे कम में पुण्य परमार्थ के सेवा साधना के सहारे बिना न संस्कारित स्वभाव का अंग बनती है और न व्यक्तित्व का उच्च स्तरीय विकास संभव होता है। आजीविका बढ़ाने हो तो अधिक योग्यता बढ़ाइए, परिश्रम में तत्पर रहे और उससे गहरा मनोयोग लगाए। साथ ही अपव्यय में कठोरता पूर्वक कटौती करें। सादा जीवन उच्च विचार का सिद्धांत समझे। अपव्यय के कारण अहंकार, दुर्व्यसन, प्रमाद बढ़ने और निंदा, ईर्ष्या, शत्रुता, पल्ले बोधने जैसी भयावह प्रतिक्रियाओं का अनुमान लगाए। सादगी प्रकारांतर से सजना का ही दूसरा नाम है। औसत भारतीय स्तर का निर्वाह ही अभिष्ट है। अधिक कमाने वाले भी ऐसे सादगी अपनाए जो सभी के लिए अनुकरणीय हो। ठाट बाट प्रदर्शन का खर्चीला ढकोसला समाप्त करे। अहर्निश पशु प्रवृत्तियों के भड़काने वाले विचार ही अंतराल पर छाए रहते हैं। अभ्यास और समीपवर्ती प्रचलन मनुष्य को वासना, तृष्णा और अहंकार की पूर्ति में निरंतर रहने का ही दबाव डालता है। संबंधित मित्रों, परिजनों के परामर्श प्रोत्साहन भी इसी स्तर के होते हैं।
लोभ, मोह और विलास के सुसंस्कार निष्कृतता अपनाए रहने में ही लाभ तथा कौशल्य समझते हैं। ऐसी ही सफलताओं को सफलता मानते हैं। उसे एक चक्रव्यूह समझना चाहिए। भवबंधन के लिए घेरे से बाहर निकलने के लिए प्रबल पुरुषार्थ करना चाहिए। कुविचारों को परास्त करने का ही एक ही उपाय। प्रज्ञा साहित्य का न्यूनतम एक घंटा अध्ययन अध्यवसाय इतना समय एक बार न निकले तो उसे जब भी अवकाश मिले थोड़ा थोड़ा करके पूरा करना चाहिए। प्रतिदिन प्रज्ञा योग की साधना नियमित रूप से ही किया जाए। उठते समय बौद्धपात, सोते समय तत्वबोध, नित्य कर्म के निवृत्त होकर जप, ध्यान, एकांत सुविधा का चिंतन मनन में उपयोग यही है त्रिविधि सोपानों वाला प्रज्ञा योग। यह संक्षिप्त होने हुए भी अति प्रभावशाली एवं समग्र है। अपने अस्त व्यस्त बिखराव वाले साधना क्रम को समेटकर इसी केंद्र बिंदु पर एकत्रित करना चाहिए। महान के साथ अपने शूद्र को जोड़ने के लिए योगाभ्यास का विधान है। प्रज्ञा परिजनों के लिए सर्वसुलभ एवं सर्वोत्तम योगाभ्यास प्रज्ञा योग की साधना है। उसे भावनात्मक पूर्वक अपनाया और निष्ठा पूर्वक निभाया जाए। दृष्टिकोण का निषेधात्मक न रहने देकर विद्यात्मक बनाया जाए। अभावों की सूची फाड़ फेंकनी चाहिए और जो उपलब्धियां हस्तगत है उन्हें असंख्य प्राणियों की अपेक्षा उच्च स्तरीय मानकर संतुष्ट भी रहना चाहिए और प्रसन्न भी। इसी मन स्थिति में अधिक उन्नतिशील बनाना और प्रस्तुत कठिनाइयों से निकलने वाला निर्धारण भी बन पड़ता है। असंतुष्ट, खीन, उद्विग्न रहना तो एक प्रकारांतर से एक उन्माद है, जिसके कारण समाधान और उत्थान के सारे द्वार ही बंद हो जाते हैं। कर्तव्य पालन को सब कुछ माने, असीम महत्वाकांक्षाओं के रंगीले महल न रचे। ईमानदारी से लिए गए पराक्रम से ही परिपूर्ण सफलता माने और उतने भर से संतुष्ट रहना सीखे। करुपता नहीं सौंदर्य निहारे, आशंकाग्रस्त भयभीत निराश न रहे। उज्जवल भविष्य के सपने देखे, याचक नहीं दानी बने। आत्मावलंबन सीखे, अहंकार तो हटाए पर स्वाभिमान जीवित रखे।
अपना समय, श्रम, मान और धन से दूसरों को ऊंचा उठाए, सहायता करे, पर बदले की अपेक्षा न रखे। बचपन की तृष्णाओं को छोड़ और उसके स्थान पर महानता अर्जित करने की महत्वाकांक्षा सजाए। स्मरण रखे, हंसते हंसते रहना और हल्की फुल्की जिंदगी जीना ही सबके बड़ी कलाकारिता है। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।